Namskar dosto, मैं Sameer digital power YouTube channel में हार्दिक स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम बात करेंगे bihar board inter admission 2022 के बारे में। आवाज़ थोड़ी सी आपको दिक्कत हो सकती है गला खराब होने की वजह से, लेकिन मैं आपको अपडेट बिल्कुल सही देता हूं। सबसे पहले यहाँ पे हम आपको बता दें, बहुत से दोस्तों का कमेंट आ रहा था कि 11वीं में एडमिशन के लिए अप्लाई कब से होगा, इस पे वीडियो बनाइए। तो फाइनली जो इसके लिए जो अपडेट है वो निकल के आ चुका है कि जो भी स्टूडेंट 11th में एडमिशन लेना चाहते हैं वो इसके लिए कब से अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात यहाँ पे जो देखने को मिलेगी कि आपको इसमें अप्लाई करने के लिए मात्र 10 दिनों का समय दिया गया है। इसके लिए जो सूचना जारी किया गया है मैं आपको उसको दिखा देता हूँ, सभी जानकारी उसके बाद में आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, बिहार बोर्ड टोटल जो है वो 4325 कॉलेजों या स्कूलों में आर्ट्स, साइंस व कॉमर्स में होगा एडमिशन। पहले जो कॉलेज की संख्या थी वो लगभग 2500 के या 2700 के आसपास थी अप्रॉक्स, मैं एग्जैक्ट नहीं बता रहा हूँ। लेकिन पहले क्या था, जिस कॉलेज में आर्ट्स था, आर्ट्स की एडमिशन होता था, उसमें ये हो देखा जाता था उसमें कॉमर्स का भी एडमिशन नहीं हो पाता था, या आर्ट्स या साइंस जिस कॉलेज में थे उसमें कॉमर्स नहीं था, यानी तीनों से किसी एक को उसमें नहीं एडमिशन दिया जाता था, क्योंकि उस सब्जेक्ट के लिए वहाँ पे रजिस्ट्रेशन नहीं होता था, जिसकी वजह से बहुत से दोस्तों को दिक्कत हो रही थी। इस बार आपको देखने को नहीं मिलेंगे। टोटल जो है 4325 ऐसे स्कूल और कॉलेजों का रजिस्ट्रेशन फिर से किया गया है, जहां पे आप तीनों संकाय के किसी भी अपने चॉइस के अनुसार सब्जेक्ट में एडमिशन ले सकते हैं। इसके लिए Inter Admission 2022 की तिथि जल्द जारी होगी। मैं आपको दिखाने वाला हूं जारी जो होगी वो कब तक होगी। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो इसके लिए बताया गया है कि बिहार बोर्ड जो है वो इसकी तैयारी में जुट चुका है और जल्द ही यानी जून से पहले, जून के पहले सप्ताह में ही यानी आपको 7 जून तक आपको ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया जाएगा, जिसमें आपको एग्जैक्ट डेट के बारे में जानकारी दिया जाएगा। फिलहाल यहाँ पे दिया गया है कि जून में जो है इसकी जानकारी मिलेगी और इसमें कॉलेज और स्कूलों की जो संख्या है उसमें बताया गया है कि टोटल पाँच हज़ार आठ सौ सॉरी फ्रेंड्स, पाँच हज़ार चार सौ अट्ठासी स्कूल और कॉलेजों में एडमिशन इस साल लिया जाएगा। नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पे हम जो बात बताए हुए हैं दस दिनों का, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। मैं ऐसे हवा में बात नहीं करता हूँ, मैं जो भी बताता हूँ एग्जैक्ट बताता हूँ, जो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रियल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिहार बोर्ड के स्टूडेंट को आवेदन के लिए दस दिनों का समय दिया जाएगा। हालांकि पहले दस दिनों का समय दिया जाता है, उसके बाद क्या किया जाता है, दस दिन के बाद उसका डेट फिर से बढ़ा दिया जाता है, एक सप्ताह यानी सात से दस दिनों के लिए फिर से आपका आवेदन करने के लिए डेट है वो बढ़ाया जाता है। जब स्टूडेंट की जो यहाँ पे कमी होती है तो फिर भी बढ़ सकता है, इसमें आपको दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे यहाँ पे आइएगा तो बताया गया है इस लेटर में कि जो भी यहाँ पे जून के अंतिम सप्ताह में आपको डेट जारी किया जाएगा, जिसमें आपको बताया जाएगा कि इसके लिए एक उम्मीद जताई गई है। आपको डेट तो एग्जैक्ट पता चल जाएगा, आपको सात जून तक, सात से दस जून तक आपको पता चल जाएगा। लेकिन अप्लाई का जो प्रोसेस है, उम्मीद है कि जून के अंतिम सप्ताह में आपको पता चल जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए दूसरा जो पेज यहाँ पे है उसमें बताया गया है, ये भी यहाँ पे आप देखेंगे तो प्रभात खबर का ही है। इसमें बताया गया है कि जून के अंतिम सप्ताह में ग्यारहवीं में प्रवेश का फॉर्म आपको फिल हो सकता है। यहाँ पे इस रिगार्डिंग जो जानकारी दिया गया है कि ग्यारहवीं में एडमिशन के लिए ऑनलाइन फॉर्म जारी किया जाएगा और स्कूल की ओर से इसके लिए जो है पूरी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। अभी फिलहाल जो आपका एडमिशन का डेट है वो इसलिए रोक के रखा गया है क्योंकि बहुत से कॉलेजों में या जो कॉलेज है या स्कूल है उस स्कूल में अभी फॉर्म यानी आपका जो एडमिशन सॉरी फ्रेंड्स आपका जो एग्ज़ाम फॉर्म है, एग्ज़ाम वाला कार्यक्रम चल रहा है, एग्ज़ाम चल रहा है, जिसकी वजह से अभी डिले हो रहा है। बहुत जल्द ही इसके लिए वैकेंसी का जो लिस्ट है वो भी जारी किया जाएगा और यहाँ पे आवेदन करने के लिए बहुत जल्द लिंक आपको मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे बताया गया है कि आपका जो लिंक है वो आपको जून के अंतिम सप्ताह से आप आवेदन कर पाएंगे, यानी जुलाई से पहले पहले आवेदन आपका शुरू कर लिया जाएगा। तो अपडेट कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको किसी प्रकार का दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, आपके कमेंट का रिप्लाई हम फास्ट देते हैं। तो मिलता है नए अपडेट नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।